आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है एक्नी स्कार पिट्स। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर Ayesha Usman है। मैं एक कंसल्टेंट प्लास्टिक सर्जन हूँ जो कॉस्मेटिक सर्जरी इंस्टीट्यूट शाह जमाल में बैठती हूँ। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है एक्नी स्कार पिट्स। अक्सर हमारे पास मेल एंड फीमेल पेशेंट्स आते हैं जिनको एक्नी स्कार्स पिट्स बने हुए होते हैं। acne scars वो होते हैं जो एक्टिव एक्नी के बाद जिनको अगर ट्रीटमेंट सही वक्त पे ना मिले तो वो फिर स्कारिंग की फॉर्म में आ जाते हैं। इसकी अब Surgical Treatment भी होती है जो प्लास्टिक सर्जन्स की डोमेन में जो आते हैं। इसमें सबसे पहले एक्नी पिट्स को एड्रेस किया जाता है और सबसिजन के थ्रू, यानी जो acne scars के नीचे पिट्स बने होते हैं उनको नीडल के थ्रू उनको रिमूव किया जाता है और उनके नीचे उनको स्किन के नीचे से उनको छुड़ाया जाता है ताकि जो पिट्स हैं वो स्किन के लेवल पे आ जाएं। इस प्रोसीजर को सबसिजन कहा जाता है। लेकिन खाली सबसिजन से बाज़ औक़ात फ़र्क नहीं पड़ता और उन पिट्स के नीचे वॉल्यूम देना पड़ता है और उस वॉल्यूम का एक ही हल है जो कि लॉन्ग लास्टिंग है, जिसे फ़ैट ग्राफ्टिंग कहा जाता है, जिसमें एब्डोमेन से फ़ैट निकाल के जो एनरिच्ड विद स्टेम सेल्स है उसको इंजेक्ट किया जाता है फेस के अंदर।
लगता है बाजार के खाने बहुत खाते हो।
जी डॉक्टर साहब।
मैं ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ, वो आप ले लेना।
अब कोई भी मसला हो तो marham से डॉक्टर की ऑनलाइन कंसल्टेशन बुक करो, क्योंकि डॉक्टर से बात होगी अब घर पर।
अब बहुत सारे पेशेंट्स परेशान होते हैं कि ये सर्जिकल प्रोसीजर कितना लंबा होता है और उसमें क्या किया जाता है। ये लोकल का एक प्रोसीजर होता है जिसमें सुन करके एब्डोमेन को कैनुला के थ्रू फैट निकाली जाती है और इसमें पेन नहीं होता क्योंकि वो एरिया सुन होता है। एब्डोमेन फैट निकाल के उस फैट को प्रोसेस किया जाता है जिसमें माइक्रो फैट या नैनो फैट बना के उन पिट्स के नीचे इंजेक्ट किया जाता है। जब उस फैट को पिट्स के नीचे इंजेक्ट करेंगे तो उसकी जो डिप्स बने हुए हैं वो ठीक होंगे और इसके साथ फ़ायदा ये होगा कि ये फैट सेल्स जो हैं इनरिच विद स्टेम सेल्स हैं, ग्रोथ फैक्टर्स है। ना सिर्फ ये स्किन की क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा, वूंड हीलिंग में अफेक्ट करेगा, बल्कि साथ साथ जो वॉल्यूम लॉस हुआ हुआ है और जो क्रेटर बना हुआ है स्किन के ऊपर वो एक्नी का क्रेटर ठीक होगा। ठीक है, तो one of the One of the methods to correct the acne scar is fat grafting. इसके साथ साथ डर्म एब्रेजन भी की जाती है, जिसमें स्किन को एक स्मूथ इफ़ेक्ट देने के लिए जो ऊपर की लेयर है उसको एब्रेड किया जाता है और उससे एक लेवल्ड स्किन का इफ़ेक्ट आता है। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इन हाउस या ऑनलाइन कंसल्टेशन के लिए आप marham से राब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।